चौहान जिंदाबाद, भारतीय जनता पार्टी जिंदाबाद, नरेंद्र मोदी जिंदाबाद, सेमरिया क्षेत्र की जनता जनार्दन जिंदाबाद।
नमस्कार, आप देख रहे हैं खबरदार न्यूज और मैं हूं आपके साथ sachin sharma surya। आज हम आपको रूबरू कराने जा रहे हैं रीवा जिले के एक ऐसे युवा नेता से जिन्होंने अपनी कार्यकुशलता और समाज सेवा के दम पे अपने क्षेत्र में अपनी एक अलग पहचान बनाई है, जो वर्तमान समय में सिरमौर जनपद अध्यक्ष जी के सुपुत्र हैं और उनके प्रतिनिधि भी हैं। तो आइए हम बात करते हैं संजय जी से, क्षेत्र के मुद्दों को लेके क्या कहना है उनका। संजय जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद सचिन जी।
सिरमौर जनपद पंचायत क्षेत्र में आपके द्वारा लगातार कार्य किया जा रहा है। तो सबसे पहला हमारा सवाल है कि आपके क्षेत्र में लगभग कितनी ग्राम पंचायतें हैं?
सिरमौर जनपद अंतर्गत 103 पंचायत आती हैं और 103 पंचायत में मैं ये भी बताना चाहता हूँ कि जनपद पंचायत तो सिरमौर है, लेकिन तीन विधानसभा सिरमौर जनपद अंतर्गत इन 103 पंचायतों में आती है। क्योंकि परिचय बताना ज़रूरी है कि 103 पंचायत सिरमौर की आती है। आपने क्वेश्चन पूछा 103 पंचायत का, तो जनपद पंचायत में मेरी क्या हैसियत है और मैं किस पद पर हूँ और मेरा क्या दायित्व है। तो मैं तो एक साधारण व्यक्ति हूँ, लेकिन जनता जनार्दन के आशीर्वाद के चलते मेरी माँ वहाँ की जनपद अध्यक्ष हैं। मेरी माँ की उम्र 75 से 78 वर्ष है और इसलिए एक प्रतिनिधि होने का दायित्व तो हमें ज़रूर मिला और माँ का आशीर्वाद भी। माँ के आशीर्वाद के चलते मुझे जनता का सेवा करने का मौका मिला और इन पाँच वर्षों में मैंने पूरे 103 पंचायत का भ्रमण किया और ज़मीनी हकीकत को जानने की कोशिश की और उस पर खड़ा भी उतरा। तो आपने जो सवाल किया है, मैं उस सवाल का जवाब देना चाहता हूँ कि मैं तो 103 पंचायतों को निर्मल ग्राम पंचायत बनाने का प्रयास किया, पहले तो मैं ये बोलूँगा, लेकिन शत प्रतिशत कार्य करने का प्रयास तो किया, लेकिन मैं शत प्रतिशत काम नहीं कर पाया किसी भी ग्राम पंचायत में, जिसको मैं समाज के सामने, मीडिया के सामने, आप सबके सामने यह नज़र में नज़र मिलाकर बोल सकूं कि मैंने इतनी पंचायत शत प्रतिशत ग्राम पंचायत निर्मल ग्राम पंचायत की नाम से जानी जाती है। तो मैं आपको यह बताना चाहूँगा कि मेरी 103 पंचायत हैं, तो निर्मल तो मैं नहीं बोलूँगा, लेकिन विकास के मामले में हर एक ग्राम पंचायत इन पाँच वर्षों में, मैं पूरे ज़िले की बात नहीं करूंगा, मैं सिरमौर जनपद की बात करना चाहता हूं कि चाहे शासन की जनकल्याणी योजना हो, चाहे निर्माण विकास के यह बात हो, चाहे केंद्र की योजनाओं की क्रियान्वयन की बात हो, तो पहला जो मूलभूत कार्य है तो मैंने उस कार्य को ज़मीन पर उतारने का कार्य किया और मैंने सिरमौर में पहला काम स्वच्छता को लिया। हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का सपना था कि हर ग्राम पंचायत स्वच्छ ग्राम पंचायत हो। तो जब ग्राम पंचायत हमारी स्वच्छ होगी तब हम आगे की ओर बढ़ेंगे। तो मैंने सिरमौर जनपद को एक नंबर में पूरे ज़िले में यह अभियान चालू था, देश में चालू था, तो मैं जनपद सिरमौर की बात करूंगा कि जब ज़िले में यह योजना और यह मिशन चालू हुआ तो मैं सबसे पहले सिरमौर जनपद को स्वच्छ भारत के रूप में सिरमौर का नाम स्थापित किया। उसमें उस समय तत्कालीन पूर्व में मुख्यमंत्री रहे शिवराज सिंह चौहान जी, भारतीय जनता पार्टी की हमारी सरकार थी। उस समय हमारी माँ को माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा स्वच्छता का पुरस्कार सिरमौर जनपद को एक नंबर में दिया गया था। और निर्मल ग्राम पंचायत के बारे में जैसे कि हमारे सांसद janardan mishra जी हैं, उन्होंने हमारी ग्राम पंचायत जनपद पंचायत अंतर्गत हरदुआ को भी उन्होंने सांसद आदर्श ग्राम में शामिल किया था। एक प्रतिनिधि एक छोटा सा पद लेके मैं स्वयं हर जिम्मेदारी को अपने कंधों में लेके उस ग्राम पंचायत में रखने का और सुधारने का प्रयास किया है और शासन की योजनाओं को शत प्रतिशत पहुंचाने का कार्य किया है।
आप सिरमौर और सेमरिया क्षेत्र में काफ़ी समय से सक्रिय हैं। सिरमौर और सेमरिया क्षेत्र में शासकीय योजनाओं के क्रियान्वयन की क्या स्थिति है, दर्शकों को हम Khabardar news के माध्यम से बताना चाहते हैं, क्या स्थिति होगी आपकी जानकारी के मुताबिक?
मैं पूर्व की भी बात करूंगा, हर बात में मैं अपने पाँच वर्षों का जो हमारी मेहनत थी तो मैं, मैं पूरे पाँच वर्षों का और आज तक मैं आपको ब्यौरा दूंगा। तो मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि पूर्व में मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार निरंतर पंद्रह वर्षों से थी और मैं लगातार इन पाँच वर्षों में जो मैंने ज़मीनी हकीकत को देखा, तो मैं आपको यह साफ बताना चाहता हूं, आपके मीडिया चैनल के माध्यम से मैं सबको बताना चाहता हूं और सरकारी योजनाओं को ज़मीनी स्तर पर ले जाने का और क्रियान्वित करने का अगर वास्तव में आ, असली जानकारी लेना है तो ग्राम पंचायत से लेके जनपद में बैठ, बैठने वाले व्यक्ति को सबसे ज़्यादा एहसास होता है और मालूम होता है। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि सरकारी योजनाएँ जितनी भी हों, चाहे मध्य प्रदेश की राज्य स्तर की हों, चाहे केंद्र स्तर की हों, कि वो ऊपर से चल के आएंगी तो सीधे आपको ज़िले से होते हुए जनपद और ग्राम पंचायत में पहुंचेगी। तो कोई भी योजना है जनपद से ही चलकर पहुंचती है। तो मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि इन पाँच वर्षों में मेरी माँ के कार्यकाल में मैंने सभी योजनाओं को देखा। तो मैं तो आपको यह बताने में बिल्कुल हिचकिचाहट अपने आप को महसूस नहीं करता, क्योंकि आपने सवाल किया तो आपके माध्यम से मैं, मुझे खुशी हुई कि आपके माध्यम से मैं सबको बता सकता हूँ, मैं अपने क्षेत्र वासियों को बता सकता हूँ और क्षेत्र के सभी जनप्रतिनिधियों को बताना चाहता हूँ कि अगर वास्तव में असली जनप्रतिनिधि आपको बनना है, असली जनप्रतिनिधियों का दायित्वों का निर्वहन करना है, तो ग्राम पंचायत से लेके जनपद तक आप पहुंचने का प्रयास करें और समाज में सेवा करने का बढ़िया अवसर मिलेगा, मेरा जहां तक अनुभव है। तो इन पाँच वर्षों में जितनी भी योजनाएं मैंने देखी, तो मैंने तो पहले योजनाओं को समझने में मुझे दो महीने, तीन महीने, चार महीने, पाँच महीने लग गया सचिन जी, क्योंकि इतनी योजनाएं शिवराज जी शिवराज जी की सरकार ने बनाई, भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने गरीबों के लिए चलाई कि मैंने तो उन योजनाओं को पढ़ते पढ़ते और जानते जानते मुझे तीन महीने लग गया। मैं गिनाने लगूं तो सुबह से शाम हो जाएगी और शाम से सुबह हो जाएगी, लेकिन योजनाएं खत्म नहीं होगी। लेकिन असली बात तो यह है, मेरे लिए चैलेंजिंग है और चैलेंज मेरे लिए था। मैं, मेरा किसी से कंपटीशन नहीं था। मैं जब जनपद पंचायत सिरमौर में पहुंचा एक प्रतिनिधि के रूप में, तो मेरा तो चैलेंज, मेरा कोई प्रतिद्वंदी नहीं है और ना कभी जीवन में होगा। मैंने कभी अपना प्रतिद्वंदी नहीं माना। प्रतिद्वंदी किस चीज़ का? तो मेरा प्रतिद्वंदी तो मैं खुद था। मेरे सामने एक चैलेंज था कि मुझे इन योजनाओं का क्रियान्वित ज़मीनी स्तर पर कैसे ले जाना। तो मैंने उस चैलेंज को एक्सेप्ट किया और उन योजनाओं को अपने दिमाग में और किताबों की जो जैसे गट्ठे होते हैं, तो मैंने उस योजनाओं को अपने दिमाग में एक गट्ठा बना के रख लिया और एक मिशन बनाया कि मैं निरंतर पाँच वर्षों में इन योजनाओं का मैं सिरमौर जनपद की एक एक ग्राम पंचायत में पहुंचाने का प्रयास करूंगा और गरीब जनता को इसका लाभ दिलाऊंगा। मैंने पाँच वर्षों में निरंतर एक एक पल, एक एक दिन मेरे लिए बहुत बड़ा स्मरणीय पल थे। मैंने उन पलों का अच्छा उपयोग किया और मैंने उन योजनाओं का एक प्लान बनाया अपने मन में और ग्राम पंचायत के सभी सरपंच और सचिव के माध्यम से सभी लोगों से मैंने चर्चा की, सभी लोगों से मैंने बात किया कि इन योजनाओं को ज़मीनी स्तर पर कैसे ले जाया जा सकता है। तो मैंने उनसे बात की कि आप ये अपने अपने ग्राम पंचायत में चौपाल की व्यवस्था कराइए।
देखा जाए तो वर्तमान समय में जनपदों में शिकायतों का अंबार लगा हुआ है और ग्रामीण जनता उन शिकायतों को लेके जनपद पंचायत और प्रशासनिक अधिकारियों के कार्यालयों में आने जाने में लगी हुई है, लेकिन कितना उन शिकायतों का निराकरण हो पा रहा है, आप इसको किस प्रकार लेते हैं?
देखिए, आपकी बात से मैं सहमत हूँ, लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये शिकायतों का सिलसिला कभी बंद नहीं होगा। और रही बात आपने शिकायत की बात रखी है तो मैं इसमें अपने जनपद पंचायत सिरमौर की बात कहूँगा। इन पाँच वर्षों में वास्तव में ये सिलसिला मैं मुझे भी देखने को और समझ में आया। मैं जब जनपद पंचायत सिरमौर जाना शुरू किया तो वहाँ लाइन लगी रहती थी और लाइन ऐसी नहीं लगी रहती थी कि आप खुद देखते तो आपको कष्ट होता। तो मैं उस लाइन को देखकर मुझे भी बड़ा अजीब लगा कि ऐसी लाइन नहीं थी कि सिरमौर जनपद पंचायत का एरिया बहुत बड़ा है, लगभग साठ पचास साठ किलोमीटर के अंतर्गत पूरी ग्राम पंचायत आती हैं और उत्तरी क्षेत्र से लेके आप अब इधर आप आ जाइए मझगमा से लेके आप उधर चले जाइए सतना ज़िला में, आप पिपरा ग्राम पंचायत है, बरा है, मझगमा है, मतलब चित्रकूट विधानसभा को छूती है उधर। तो कुल मिला के एरिया बहुत बड़ा है। वहाँ से लोग, उम्र की बात करूँगा कि 25 से लेके और 60 से पैंसठ वर्ष के लोग जनपद पंचायत सिरमौर में शिकायत अपनी समस्या को लेकर हमको निरंतर खड़े मिले। तो जब हमने देखा तो मैंने बुला बुला के पूछा, जैसे कि कोई सियाने व्यक्ति खड़े हैं गेट में और ज़मीन पर, तो मैंने कई बार पूछा, बाबा बब्बा इधर आइए, क्या काम है?
कई ऐसे उम्र के एक वृद्धा माताएँ थी जो अपनी समस्या को लेकर गेट में खड़ी रहती थी सुबह से शाम तक, हैं तो बड़ी समस्या थी, उनकी समस्या कोई सुनने वाला नहीं था। तो मैंने इन समस्याओं का निराकरण बहुत जल्द किया। एक दो तीन महीने के अंदर मैंने इन समस्याओं का निदान कर दिया। मैंने उन सभी लोगों से पूछा कि आपकी क्या समस्या है, तो समस्या बड़ी भारी नहीं थी, हैं, शिकायत बड़ी भारी नहीं थी। कोई व्यक्ति बेचारा वहाँ से आ ले लेकर आ रहा पचपन किलोमीटर से दूरी से आके वो गेट में बैठा है, और उससे जब समस्या पूछो तो भैया बब्बा क्या समस्या है, दादी क्या समस्या है, काकू क्या समस्या है, तो काकू और दादी की और बब्बा की एक ही समस्या थी कि दादू हमका तीन सौ और पाँच सौ वृद्धा पेंशन मिलत रही। को लेडी विधवा बेचारी बैठी हैं कि हमको तीन सौ विधवा पेंशन मिलती थी, हमारा खाद्यान्न पर्ची में हमको गल्ला नहीं दिया जाता था। ये छोटी छोटी समस्या लेके जो कि जनपद स्तर की नहीं थी, सब ग्राम पंचायत की स्तर की होती हैं, लेकिन ये समस्या जनपद स्तर तक वो लोग अपनी समस्या को लेकर पहुंच जाते थे। क्योंकि इसका कारण है कि ग्राम पंचायत का काम जो है तो जनपद में होना उसका पूरा हो रहा है। हैं, जब जनपद में ग्राम पंचायत में नहीं हुआ तब जनपद आया, और जनपद में नहीं होगा तो वो बेचारा जिला में आएगा, जिला में बड़े उच्च अधिकारियों से मिलेगा। तो मेरा तो ये मानना है कि ये छोटी-छोटी समस्या का निदान निराकरण कभी नहीं हो सकता। ये समस्याएं बने रहेंगे जब तक ग्राम पंचायत से हर व्यक्ति अपने जिम्मेदारियों पर खड़ा नहीं उतरेगा। जैसे ग्राम पंचायत के सरपंच हो गए, ग्राम पंचायत के सचिव हो गए, सहायक सचिव हो गए, सेल्समैन हो गए खाद्यान्न पर्ची में, तो अब जब ये अपने जिम्मेदारियों से बाहर भागेंगे, जब गरीबों के ग्राम पंचायतों की समस्या को नहीं सुनेंगे, तो वो बेचारे अपनी समस्या को लेकर इधर-उधर भटकेंगे, तो शिकायतें निरंतर बढ़ेगी, घटेगी नहीं। तो मैंने एक काम किया कि जो जनपद में बेचारे आते थे, मैंने तत्काल उनका निराकरण किया और हर ग्राम पंचायत में यह मैसेज दिया और संदेशा दिया। ग्राम पंचायत के सरपंच और सचिव और सहायक सचिव और सेल्समैनों से डायरेक्ट मैंने बात की कि ये छोटी-छोटी समस्या लेके कोई सियाना व्यक्ति यहाँ आ रहे हैं, गरीब व्यक्ति कि जो कि 50 किलोमीटर से सिरमौर आएंगे तो वो 300 के पीछे यहाँ घूम रहे हैं, एक महीने से यहाँ कोई सुनने वाला नहीं है, छोटी सी समस्या, तो वो तीन सौ रुपये पाने के चक्कर में एक हज़ार रुपये वो फूंक रहा है बेचारा, घर से किसी के कर्जा लेके, किसी से उधारी मांग के आके अपनी समस्या का निराकरण कर रहा है। कम से कम इतना तो आप लोग करिए कि गरीबों की मदद आप करो। एक दिन में, हफ्ते में एक दिन आप ग्राम पंचायत में एक बैठक रख लें, ग्राम सभा में आप समस्या सुन लें, तो छोटी-छोटी समस्याओं का निराकरण हो जाए। लेकिन जनपद पंचायत सिरमौर में मैं ये बोल सकता हूँ कि हंड्रेड परसेंट तो नहीं, लेकिन मैंने सिक्सटी और सेवेंटी परसेंट ये सुधार किया हूँ और ये समस्या आगे कभी ना आए, ऐसा मैंने विस्तार से विधिवत स्थिति में मैंने पहुँचाया।
मध्य प्रदेश सरकार की जो किसान कर्ज माफ़ी योजना है, आपके क्षेत्र में उसकी ज़मीनी हकीकत क्या है?
देखिए, मध्य प्रदेश में किसानों की बड़ी समस्या आज की डेट में हमको देखने को मिल रही। मैं पूर्व में इतना बड़ा तो नहीं हूँ, लगभग 35 वर्ष का हूँ और 15 वर्षों से राजनीति में निरंतर सक्रिय हूँ। तो इन 15 वर्षों का अनुभव हमने देखा और जो अनुभव हमने अपने आंखों से नहीं देखा उनको किताबों में मैंने पढ़ा और बड़े वरिष्ठ लोगों से सुना भी कि किसानों की बड़ी समस्या पूर्व से चली आ रही है। लेकिन इन 15 वर्षों में जिस तरह से शिवराज जी की सरकार ने, भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने मध्य प्रदेश में किसानों के हितों में जिस तरह से काम किया है, उसके बारे में मैं जितना धन्यवाद दूं वो कम है। क्योंकि मैं आपको इतना बताना चाहता हूं कि मध्य प्रदेश में आपने सेमरिया और सिरमौर की बात रखी है, तो मैं उदाहरण के रूप में दे दूं कि किसानों की समस्या का निराकरण मध्य प्रदेश की पूर्व सरकार ने कितना किया है। आप पहले देखो कि हमने दे, हम भी देखा है कि हम भी एक किसान के बेटे हैं, हम भी किसानी किए हैं। तो किसानों की समस्या मैंने करीब से देखी है कि पहले लोगों को बिजली नहीं मिलती थी और किसी तरह बिजली मिलती थी तो पानी नहीं मिलता था, और पानी भी किसी तरह अगर मिलता था तो बिजली तो बिल्कुल ही नहीं मिलती थी। फिर अगर ये दोनों चीज़ किसी तरह मैनेज हुई तो किसानों को आ, खाद बीज नहीं मिलता था। कितनी सारी समस्याएं थी अपने प्रदेश में और देश में, मैं मानूंगा। लेकिन इन सभी समस्याओं का निराकरण और जिस तरह से मध्य प्रदेश में पूर्व सरकार ने किया वो हमें बताने की शायद आवश्यकता नहीं। तो मैं आज की डेट में मैं बताना चाहता हूं कि जिस तरह से किसान पंद्रह साल पहले परिस्थितियों से गुजर रहा था, हर समस्या से, आज देखिए समय सेमरिया में मैं ज़मीनी हकीकत को बताना चाहूँगा कि सेमरिया विधानसभा में मैंने तो आंख से और लोगों के पास जा जा के देखा कि इस एक वर्ष में जिस तरह से कांग्रेस की सरकार आई, तो मैं कांग्रेस का विरोध नहीं कर रहा हूँ, कांग्रेस की मैं नीतियों का विरोध कर रहा हूँ। भाई सरकार आती है, सरकार जाती है, ये सिलसिला तो चालू रहेगा निरंतर, कभी धूप तो कभी छाया, तो इसको तो कोई बंद नहीं कर सकता। लेकिन समस्या इस चीज़ की है कि आपने किसानों के बारे में पूछा है, तो मैं तो आपके माध्यम से किसानों की समस्या को मैं, मैं मध्य प्रदेश की सरकार को पहुंचाना चाहता हूं कि किसान खुशहाल रहे, किसान जब खुशहाल रहेगा तो पूरा राज्य खुशहाल रहेगा, पूरा देश खुशहाल रहेगा। चूँकि किसानों की समस्या आज अगर हम निराकरण नहीं करेंगे, किसानों की समस्या के साथ हम खड़े नहीं उतरेंगे, तो हमारा राज्य और हमारा देश विकसित नहीं हो सकता। क्योंकि किसानों ने कि, किसानों की खून पसीने की कमाई और मेहनत जो आज आ, करते हैं तो उनकी खून पसीने की मेहनत से आज हम चैन से, सुख से आज भरपेट खाना खाते हैं। तो लेकिन हम किसानों की समस्या पर खड़े नहीं उतरते, तो इसलिए मध्य प्रदेश के की सरकार को मैं यह बताना चाहता हूँ कि किसानों की मूलभूत समस्या ये है कि आज उनको समय समय पर जो पहले खाद बीज की समस्या पंद्रह इन पंद्रह वर्षों में नहीं हुई, आज ना किसी को खाद मिल रहा, ना किसी किसी को बीज मिल रहा है, ना किसी को आज पानी की सुविधा हो रही है। बिजली की तो समस्या आ ही गई है। पहले तो ये समस्या थी कि बिजली कब जाएगी, आज एक वर्षों में इतना जल्दी बताइए, ये छः सात महीनों में इतना जल्दी परिवर्तन हुआ। कहते हैं लोग परिवर्तन, परिवर्तन इतना हुआ है वास्तव में कि अब लोगों का ये मानना है कि बिजली अब फुल कब आएगी। पहले ये था कि बिजली कब जाएगी। पंद्रह वर्ष में हमने देखा कि बिजली कभी जाती नहीं थी, और इन छः महीने में इतना परिवर्तन हो गया कि हर आदमी ये कहने लगा कि बिजली कब चली जाएगी। इसका कोई ठिकाना और कोई भरोसा नहीं। आपको मध्य प्रदेश में जनता का जनाधार मिला, आशीर्वाद मिला, आप तब आप आपकी सरकार बनी, आप के ऊपर भरोसा अगर किसानों ने किया, वास्तव में जनता ने किया, तो क्या आपका भी फर्ज बनता है कि आप उस भरोसे पर खड़े उतरें? क्योंकि आपने भरोसा, आप पर भरोसा इसलिए जनता ने मध्य प्रदेश के किया था कि आपने ऐसे वादे किया था, आपने किसानों को किसा कर्ज माफी का वादा दिया था, हाफ फुल बिजली का बिल मैं जो संशोधन करते हुए हाफ बिजली का करने का वादा किया था। तो आप तो हम तो सभी वादों को तो नहीं करते हैं, लेकिन मैं इन दो मुद्दों की बात तो बात आपको करना चाहूँ, चूँकि आपने किसानों के बारे में पूछा, तो मैं किसानों को क्या आपने सुविधा दिया, आप अपने वादे पर क्या खड़े उतरे? आपने सीधा कहा था कि जैसे भी हमारी सरकार बनेगी तो मैं किसानों का तत्काल दो लाख रुपए का कर्ज माफ़ कर दूंगा।
विगत विधानसभा चुनाव में आप सेमरिया विधानसभा से भारतीय जनता पार्टी के प्रबल कैंडिडेट थे, लेकिन अचानक से आपका नाम लिस्ट से काट दिया गया। फिर भी आपने भारतीय जनता पार्टी का विरोध क्यों नहीं किया?
अच्छा।
और जो भारतीय जनता पार्टी का टिकट वितरण को लेके परिणाम रहा, उसको आप किस नज़रिए से लेते हैं?
देखिए, <clears throat> आपने पहला तो सिमरिया विधानसभा में आप प्रत्याशी की बात पूछा, तो मैं आपको यह बताना चाहता हूँ कि प्रत्याशी तो मैं अपने आप को नहीं मानता था। मेरा काम जो था इन पाँच वर्षों में, तो जिस तरह से मैंने जनता के बीच जाके अपने दायित्वों का ईमानदारी से निर्वहन किया और जनता की सेवा की, तो मैं तो आपने क्वेश्चन पूछा तो मैं आपके माध्यम से सिमरिया क्षेत्र की जनता जनार्दन का मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ कि जिनके आशीर्वाद के चलते और जिनके आवाज़ से मैं एक प्रत्याशी के रूप में मुझे इस लायक समझा गया कि मैं तो एक छोटा सा जनप्रतिनिधि था, मेरी माँ जनपद अध्यक्ष थी, उस नाते से मैंने क्षेत्र में अच्छा काम किया और सरकार की योजनाओं को क्रियान्वित करने का प्रयास किया, जिसके माध्यम से जनता के दिलों में मैंने स्थान बनाया। जनता की आवाज़ और जनता का भरोसा जीतने का हमें अवसर मिला। उस अवसर से जनता की आवाज़ ने यह फैसला किया कि आप विधानसभा सिमरिया क्षेत्र से चुनाव लड़ें। तो मैं तो आपको यह बताना चाहूँगा कि 2009 में और 9-10 में शिवराज जी की जब सरकार थी, शिवराज जी मुख्यमंत्री थे, तो यहाँ पे नगर निगम के सामने पार्क में उनका कार्यक्रम था, कार्यकर्ता सम्मेलन था। चंद्रमण जी उस समय सांसद थे। उस समय मैंने, मेरी विचारधारा तो चूँकि मेरे पिताजी भारतीय जनता पार्टी के विचारधाराओं में पहले भी काम कर रहे थे और वही विचारधारा से हमारी भी सोच पार्टी में ही थी, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी की विचारधारा मेरे ख़ानदान में थी और उस संस्कार के चलते हमारी भी सोच पार्टी के लिए अच्छा काम करने के लिए रही। तो 2009 में मैंने पंधर पार्क में शिवराज जी चौहान जी से सदस्यता लिया और तब से मैंने पार्टी के लिए निरंतर काम करता रहा। लेकिन मैं अपने आप को एक व्यक्तित्व का धनी व्यक्ति मानता हूँ। मैं व्यक्ति पर पहले था, तो इस नाते मैं पार्टी में काम भी करता था और अपना आदर्श शिवराज जी को उस समय से मानने लगा था। जनप्रतिनिधि है होने का जो दायित्व तो हमारे मन में आया, तो मैंने असली जनप्रतिनिधि बनने का प्रयास किया और गरीबों की सेवा किया। तो जब सिमरिया विधानसभा की टिकट की बात आई तो जनता की अच्छी आवाज़ थी, पार्टी के निर्देशानुसार हमने काम किया। आज भी मैं काम कर रहा हूँ ईमानदारी से। तो जब सर्वे होता है पार्टी में तो सर्वे में भी मेरा नाम आया। मैंने अपने मुंह से आ, कभी यह नहीं बोला पार्टी में शीर्ष नेताओं से आ, लोकल मैंने फिर लास्ट में बात रखी कि जनता चाहती है और पार्टी के लिए मैं भी काम कर रहा हूँ, अगर मुझे प्रत्याशी बनाया जाएगा तो निश्चित रूप से पार्टी को जीत मिलेगी। लेकिन पहला दायित्व तो और मुझे पार्टी से ही सीख मिली है कि वो तो कंपटीशन के दौर पे हर व्यक्ति प्रत्याशी बनने का प्रयास करता है, उसी सिलसिले में हम भी प्रत्याशी अपने आप को मानने लगे थे। इसके बाद जन आशीर्वाद हुआ। जन आशीर्वाद शिवराज जी चौहान जी का सिमरिया विधानसभा में जब हुआ, सभी जिलों में दौड़ा हुआ, तो सिमरिया विधानसभा में जनता ने अच्छा बढ़ चढ़ कर स्वागत किया और कई जगह स्वागत किया और जनता ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हुए मेरे समर्थन में शिवराज जी के कानों पर आवाज़ पहुंचाई कि प्रत्याशी के रूप में हमें बनाने की। तो मैं तो धन्यवाद दूंगा सिमरिया की जनता का। मैं प्रत्याशी नहीं था, सिमरिया की जनता ने मुझे प्रत्याशी बनाने का प्रयास किया और इसके बाद लगभग शिवराज जी जनता की आवाज़ को माना भी कि ये व्यक्ति ज़मीनी हकीकत पर काम किया है, जनता इसके साथ है। लेकिन देखिए, मैं अभी बहुत छोटा हूँ, पार्टी <clears throat> का निर्णय मैंने सम्मान माना, मैंने प्रयास किया, जनता की आवाज़ पहुंची और जनता के साथ हम भी चल दिए थे। लेकिन बाद में देखिए, पार्टी का निर्णय सर्वमान्य होता है। जब थोड़ा सा हमारा हौसला डगमगाया, लेकिन बीच में शिवराज जी का फ़ोन आ गया और शिवराज जी से हमारी बात हुई और संगठन से भी प्रदेश से हमें फ़ोन, दूरभाष से फ़ोन किया गया और हमें बताया गया और आदेशित आदेशित किया गया। तो मैंने उन आदेशों का पालन किया और मुझे सिरमौर विधानसभा में आ, हमारी ड्यूटी लगा दी गई, हमें दायित्व दे दिया गया। तो मैंने शिवराज जी चौहान जी के आदेशों का पालन किया और निरंतर मैंने पार्टी के लिए काम किया। कहीं विरोधी भाषा मैंने मैं कहीं भी नहीं हमारे शब्दों में आया।
भाजपा में आप कब से हैं और भाजपा की किन नीतियों से आप प्रभावित हैं?
भाजपा में मैं तो 2009 से शिवराज जी के हाथ सदस्यता लिया, तो 2009 से मैं निरंतर काम कर रहा हूँ। लेकिन यहाँ तक 35 वर्ष के उम्र हो चुकी है, तो मैं लगभग 15 वर्षों से पार्टी के विचारधारों पर काम कर रहा हूँ। लेकिन सक्रिय रूप से पार्टी के लिए एक छोटा सा कार्यकर्ता के रूप में मैं लगातार 2008-9 से काम कर रहा हूँ।
आगे की आपकी राजनीति को लेके आपकी क्या प्लानिंग है, क्या विचार हैं आपके, किस प्रकार से आप काम करेंगे, आगामी कोई चुनाव लड़ेंगे या बिना चुनाव लड़े ही जनता की सेवा करेंगे?
मेरा, मेरी इतनी बड़ी महत्वाकांक्षी नहीं है कि मैं सिर्फ राजनीति करने वाला व्यक्ति की महत्वाकांक्षी तो देखिए होती है, लेकिन मेरे मन में कभी ऐसा कोई महत्वाकांक्षा मन में नहीं आई कि मैं जनता की सेवा करने का मतलब अर्थ हुआ कि मुझे नेता बनना है, मुझे कुछ पाना है। नहीं, असली जनप्रतिनिधि वही है जो बिना पद और बिना कद की जनता की सेवा करके और समाज में एक नाम कमा ले। वो मैं अपने आप को आपके सामने बोल सकता हूँ, उदाहरण दे सकता हूँ और यही मैसेज पहुँचाना चाहता हूँ कि अगर वास्तव में ऐसा नहीं है कि जनप्रतिनिधि ही समाज की सेवा कर सकता है, क्योंकि समाज तभी आगे बढ़ेगा और प्रदेश तभी आगे बढ़ेगा, देश तभी आगे बढ़ेगा। जनप्रतिनिधि बस समाज को नहीं चला सकता है, बिना पद का भी समाज में सेवा की जा सकती है। ऐसा ही मैं एक उदाहरण देता हूँ। मैं अपने आप को बोलता हूँ कि बिना पद के मैं आज दिनांक तक मैं पंच का चुनाव नहीं लड़ा, लेकिन पंच से लेके विधानसभा तक हस्तक्षेप और नेतृत्व, दायित्व और उन पदों पर बैठाने का कार्य मैं निरंतर कर रहा हूँ, आगे भी मैं करूँगा। हाँ, रही बात चुनाव लड़ने की, तो कोई कसम मैंने नहीं खाया है कि चुनाव नहीं लड़ूंगा। चुनाव लड़ने, लड़ने और लड़ाने में तो अंतर है, लेकिन मैं पंचायती अब चुनाव कुछ नहीं लड़ूंगा। हाँ, मैं पार्टी में काम कर रहा हूँ, भारतीय जनता पार्टी में काम कर रहा हूँ, पार्टी के नेतृत्व में, पार्टी के निर्देशानुसार मैं काम कर रहा हूँ। अगर पार्टी का जब निर्देश होगा, ऐसा कभी समय आएगा, मौका मिलेगा, तो निश्चित रूप से मैं चुनाव लड़ूंगा।
युवाओं में आपकी अच्छी पकड़ है और कहा जाता है कि युवा ही देश का भविष्य है, तो आप खबरदार न्यूज़ के माध्यम से युवाओं को अपनी ओर से क्या संदेश देना चाहेंगे?
देखिए, बिना युवा का न क्षेत्र, न समाज, न कोई आगे नहीं बढ़ सकता। युवा प्रेरणा है, समाज का भविष्य और देश का भविष्य युवा है। युवा पीढ़ी के बारे में मैं यह बोलना चाहूँगा कि मैं अपने आप को तो अभी युवा ही मानता हूँ और मैं अपनी संघर्ष जीवनी जो है तो आपके क्वेश्चन के माध्यम से शॉर्टकट में मैं आपको बताना चाहूँगा और सभी युवाओं को यह संदेशा देना चाहूँगा। युवाओं को आगे बढ़ने के लिए एक हौसले की ज़रूरत होती है। हर व्यक्ति के जीवन में संघर्ष आएगा और संघर्ष से लड़ना पहला हर युवा को, हर व्यक्ति को जुनून होना चाहिए और जितना बड़ा संघर्ष होगा और जीत उतनी बड़ी होगी। यह मैं युवाओं के लिए उदाहरण के रूप में अपनी ओर से बताना चाहता हूँ कि 18-14 वर्ष का था जब पिताजी हमारे गुजर गए थे और मैं अकेला, पांच बहनें, माँ को साथ में लेके, और उस समय मैं युवा नहीं था, बाल अवस्था में था, देश दुनिया का मुझे कोई ज्ञान नहीं था, लेकिन मैंने धैर्य नहीं खोया और सूझबूझ से आगे बढ़ने का प्रयास किया। और लेकिन मेरे मन में एक चीज़ ज़रूर है थी और मैं सभी युवा साथियों को बताना चाहता हूँ कि ज़िंदगी में आगे बढ़ना है आपको तो माता-पिता के आशीर्वाद के बिना, लेकिन माता-पिता के बताए संस्कारों को जब तक हम उस रास्ते पर नहीं चलेंगे तब तक हमें कामयाबी नहीं मिलेगी। कि जब एक एक युवा खुद रोजगार लेके आएगा, रोजगार वो खुद स्वयं बना सकता है, रोजगार का साधन स्वयं बना सकता है, क्योंकि शासन का कार्य है कि योजनाओं को क्रियान्वित देना और उस पर खड़े उतरना युव, हर युवा का काम होता है। इसलिए मैं धन्यवाद है आपका।
आपने बहुत ही बेबाकी से खबरदार न्यूज़ से विभिन्न मुद्दों पर बात की, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो आपने देखा रीवा जिले के युवा नेता संजय द्विवेदी जी ने हमसे विभिन्न मुद्दों पर बेबाक बात की और देखते रहिए Khabardar news.
The Khabardar Hindi news channel के साथ जुड़े रहने के लिए the Khabardar Hindi news channel को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक करें। धन्यवाद।